हेलो फ्रेंड्स, INCOME-TAX के केसेस की सीरीज में आज जो इशू हम डिस्कस करेंगे वो डिपार्टमेंट के द्वारा जो असेसीज की स्टेटमेंट्स ली जाती हैं, चाहे वो survey के दौरान हो या वो सर्च के दौरान हो, उन स्टेटमेंट्स की एज एन EVIDENCE क्या इंपॉर्टेंस होती है और क्या डिपार्टमेंट खाली स्टेटमेंट्स के बेसिस पर या उन स्टेटमेंट्स लेने के बाद यदि assessee उनको सब्सिक्वेंट कोई असर्शंस कर देता है तो क्या खाली corroborative EVIDENCE के अभाव में डिपार्टमेंट खाली स्टेटमेंट्स के बेसिस पर एडिशन कर सकता है। यह इशू Chandigarh ITAT ने अपनी A BENCH के जजमेंट में JaswinderSingh versus DPCO INCOME-TAX के केस में डील किया और ये मैटर 109 ITR TRIBUNAL page number 377 पर रिपोर्ट हुआ और इस केस का जजमेंट 1 दिसंबर 2023 को आया। प्रेजेंट केस में assessee के यहां survey हुआ। survey के दौरान assessee का जो स्टॉक था जो कि बुक्स में था और जो स्टॉक फिजिकली रेवेन्यू डिपार्टमेंट को मिला उसके अंदर फर्क था। assessee का यह कहना था कि ये जो स्टॉक में डिफरेंस है ये वही स्टॉक है जिसके अंदर assessee डील करता है, ये assessee के बिजनेस से रिलेटेड है। लेकिन assessee के इतना एक्सप्लेन करने के बाद भी <clears throat> जब assessee की असेसमेंट कंप्लीट की गई तो assessee की असेसमेंट सेक्शन 69A के अंदर जो कि Unexplained money के बारे में बात करता है और assessee के ऊपर जो टैक्स रेट लगाया गया वो सेक्शन 115 BBE का लगाया गया जो कि स्पेशल रेट ऑफ टैक्स के बारे में बात करता है उन केसेस में जहां पर assessee की एडिशन सेक्शन 68 और 69 की फैमिली में की जाती है। फ्रेंड्स, ये देखा गया है कि जब भी डिपार्टमेंट कोई एडिशन करता है तो उसको 68 या 69 में ले जाने की कोशिश करता है बिना इस चीज का ध्यान रखे कि assessee ने अपनी अनडिस्क्लोज्ड इनकम का सोर्स डिस्क्लोज कर दिया है। प्रेजेंट केस में assessee जिस आइटम्स में डील कर रहा था और जो assessee के यहां स्टॉक पाया गया उन दोनों स्टॉक के अंदर सिमिलरिटी थी, इसलिए यह सेफली प्रेज्यूम किया जा सकता था कि जो स्टॉक है वो assessee के बिजनेस से रिलेटेड है और assessee के ऊपर सेक्शन 115 BBE नहीं लगना चाहिए, नॉर्मल रेट ऑफ टैक्स लगना चाहिए। तो एक तो इस इशू पर Chandigarh ITAT का यह कहना था कि जब assessee ने अपने स्टॉक को एक्सप्लेन कर दिया है और जो स्टॉक का डिफरेंस पाया गया वो स्टॉक का डिफरेंस उन्हीं आइटम से संबंधित है जिसके अंदर assessee डील करता है, तो ऐसी परिस्थिति के अंदर assessee के ऊपर सेक्शन 115 BBE नहीं लगाया जा सकता।
सेकंड, प्रेजेंट केस में assessee के यहाँ एक डायरी मिली जिसके अंदर 77 एंट्रीज थी। उन 77 एंट्रीज में नाम लिखा हुआ था और उनके आगे कुछ अमाउंट लिखे हुए थे। डिपार्टमेंट ने उस डायरी के जो भी अमाउंट थे उनको assessee की इनकम में ऐड किया। Assessee का यह कहना था कि जो अमाउंट है वो पूरे नाम के साथ नहीं है, जो एंट्रीज हैं उनके अंदर जो नाम अपीयर हो रहे हैं उनके अंदर पूरा नाम नहीं है, डेट्स नहीं है, वो किस फाइनेंशियल ईयर के अंदर ट्रांजैक्शन हुआ ये चीज नहीं है। दूसरा, ये चीज भी मेंशन नहीं है कि assessee ने वो अमाउंट रिसीव किए हैं या वो अमाउंट पे किए हैं। तो ऐसी परिस्थिति के अंदर जहाँ पर उस डायरी को एक डम डॉक्यूमेंट के अलावा और कुछ नहीं माना जा सकता, तो उस डायरी के बेसिस पर assessee का एडिशन करना जायज नहीं है। प्रेजेंट केस में TRIBUNAL ने यह भी कहा कि survey के केस में यदि कोई statement रिकॉर्ड की जाती है और उसके बाद भी assessee कोई सब्सिक्वेंट असर्शन से उसको एडमिट कर लेता है तो corroborative evidence के अभाव में खाली उस statement के बेसिस पर या सब्सिक्वेंट असर्शंस के बेसिस पर, affirmation के बेसिस पर assessee का एडिशन नहीं किया जा सकता। जो स्टेटमेंट्स हैं उनकी evidentiary value इस बात पर निर्भर करती है कि वो corroborative evidence से सपोर्ट होती है या नहीं। इसके अलावा एक डिपार्टमेंट का सर्कुलर भी है Central Board of Direct Taxes का, जो कि ये कहता है कि जब किसी assessee के यहाँ सर्च या survey होता है तो रेवेन्यू अथॉरिटीज को statement या जो assessee से surrender किया करवाया जाता है जबरदस्ती, इसके बजाय डिपार्टमेंट को ये कोशिश करनी चाहिए कि जितने ज्यादा से ज्यादा एविडेंस वो इकट्ठा कर सके वो एविडेंस इकट्ठा करें, ना कि प्रेशर करके assessee से कोई गलत इनकम का surrender कराएँ, क्योंकि बाद में ऐसे एडिशंस corroborative evidence के अभाव में छूट जाते हैं। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है JASWINDER SINGH versus DEPUTY COMMISSIONER OF INCOME-TAX और ये केस 109 ITR TRIBUNAL page number 377 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर CHANDIGARH ITAT की ए BENCH ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 1 दिसंबर 2023 को आया। Thank you friends.